अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको Pubergen injection 5000 iu पे मुकम्मल रिव्यू दूँगी कि इन किन किन पर्पज़ में ये इस्तेमाल होता है, क्या बेनिफिट्स हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं और इसके डोसेज के बारे में बात करेंगे। ये एक ऐसा इंजेक्शन है जो इनफर्टिलिटी के तौर पे इनफर्टिलिटी इंजेक्शन है। ये इनफर्टिलिटी को ट्रीट किया करते हैं इस इंजेक्शन से। मेल और फीमेल दोनों में ये इस्तेमाल होता है। वीडियो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। Pubergen injection की फार्मूलेशन Choronic Gonadotropin है, जो कि जिसका जेनेरिक वर्क मेल्स और फीमेल्स में हार्मोन्स पर वर्क करना है। फीमेल्स में हाइपोमेनोरिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है। वो फ़ीमेल्स जिनका वन टू टू मंथ्स के अंदर मिसकैरेज हो जाता है, उसमें भी ये इस्तेमाल कराई जाती है ताकि मिसकैरेज से बचा जा सके। प्राइमरी एमेनोरिया और सेकेंडरी एमेनोरिया एक ऐसी कंडीशन है जिससे फर्टिलिटी पे बहुत ज़्यादा असर होता है, क्योंकि ओवुलेशन नहीं होती, ओवुलेशन नहीं होती और जिसकी वजह से एग रिलीज़ नहीं होता और प्रेगनेंसी नहीं हो पाती और वो फ़ीमेल्स इनफर्टिलिटी का शिकार हो जाती हैं। उसको ट्रीट करने के लिए ये बेस्ट है। ये किस तरह से फ़ीमेल में वर्क करता है, किस तरह से ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी की तरफ बॉडी को तैयार करता है, उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। अब ट्वेल्थ डे पे फ़ीमेल्स का एग मेच्योर हो जाता है। डॉक्टर्स मॉनिटरिंग करती हैं कि जो भी डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेगी, जिस भी डॉक्टर के पास आप जा रहे हैं, वो आपको मॉनिटरिंग करेगी कि आपका एग का साइज़ कितना अच्छा हो चुका हुआ है। एग के साइज़ की बात करें तो वो 18 से 22 mm जो सा होता है, सबसे बेस्ट एग का साइज़ होता है। अगर 18 से 20 के दरमियान में जितना भी साइज़ का आपका एग रेडी हो चुका है, then फिर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करती है कि आप ये इंजेक्शन लगवा लें। HCG injection कह सकते हैं, मुख्तलिफ़ ब्रांड्स के नाम से मिलते हैं, वो लगवा लें। उसके बाद इस इंजेक्शन को लगाने के बाद जो एग होता है वो मेच्योर होता है और थर्टी सिक्स से फोर्टी एट आवर्स के अंदर अंदर रप्चर हो जाता है। Then उसके बाद आपने अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन में रहना है कंटिन्यूसली थ्री डेज़ के लिए और then आगे अल्टरनेटिव डेज़ पे आपने रिलेशन में रहना है। इस तरह से प्रेगनेंसी के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन ये एक बार ही इंजेक्शन के लगने पे ही प्रेगनेंसी नहीं हो सकती, कुछ की हो भी जाती है।
लेकिन थ्री मंथ्स का ये कोर्स होता है कि हर थ्री मंथ पे आपको ट्वेल्थ डे पे आपको ये इंजेक्शन लगे। ये आपकी डॉक्टर आपकी कंडीशन के मुताबिक आपको बताएंगी। आपने ख़ुद से इस इंजेक्शन का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना, डॉक्टर की ऑब्ज़र्वेशन में इस इंजेक्शन को लगवा लगवा सकते हैं। वैसे ख़ुद से इस इंजेक्शन को आपने नहीं लगवाना है। इसके बहुत सी बहुत से रेयर साइड इफ़ेक्ट्स भी आपको हो सकते हैं। अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो आपको नोज़िया हो सकती है, हेडेक बहुत हैवी किस्म का हो सकता है, आपके एब्डोमिनल पेन हो सकती है और ये कुछ नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट्स हैं। लेकिन इससे अगर आप ख़ुद से इस्तेमाल कर लेंगे तो ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट्स का सामना करना पड़ेगा। बेहतर यही है कि आप अपने डॉक्टर के मुताबिक, डॉक्टर की राय के मुताबिक आप अपनी कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर आपको जो प्रिस्क्राइब करता है आपने वो इस्तेमाल करना है। ख़ुद से इस इंजेक्शन का बिल्कुल यूज़ नहीं करना। जी तो व्यूअर्स, Pubergen Choronic Gonadotropin का ये मुकम्मल रिव्यू था। आपकी कोई भी क्यूरीज़ हो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। जो भी क्यूरीज़ हैं आप वो कमेंट कर सकते हैं, आपको बर वक्त उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।